इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर दो बड़े साइज़ के मैंने kacche Aalu लिए हैं। इनको मैंने यहाँ पर छिलका उतार लिया है, अच्छे से धो लिया है, पोंछ लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पर कट कर रही हूँ। जैसे हम सब्जी बनाने के लिए क्यूब्स में आलू कट करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से आप थोड़ा मोटा-मोटा भी काटेंगे तो चलेगा। ऊपर से डाल देंगे पानी। पानी इतना ही डालें जितने में ये आराम से डूब जाए। ज़्यादा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, पर इतना तो डाल ही देना जिसमें ये डूब जाए। ऊपर से डालेंगे इसमें हल्का सा नमक, स्वाद अनुसार नहीं डालना, बस हल्का सा नमक डालना है। अब इस सॉस पैन को रख दिया है मैंने गैस पे, क्योंकि जो ये आलू के टुकड़े हैं हमें इनको यहाँ पर बॉइल्ड करना है। तो चलिए अब इन्हें बॉइल्ड होने देते हैं और बॉइल्ड होने के बाद इनको हम उतार लेंगे और इनका एक्स्ट्रा पानी हम निचोड़ देंगे। और ये देखिए मैंने इनको उबाल लिया है और इनका जितना भी एक्स्ट्रा पानी था वो निचोड़ गया है और आलू हमारे अच्छे से यहाँ पर गल गए हैं। तो चलिए अब इनको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल में। आप प्लेट या थाली में भी कर सकते हैं, जिसमें भी आपको सुविधा लगे। अब इनको यहाँ पर एक मैशर से हम अच्छे से मैश कर लेंगे। और हाँ, मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगी, अगर आपके पास उबले हुए आलू ऑलरेडी फ्रिज में रखे हुए हैं तो आप उनको लेकर यहाँ पर कद्दूकस भी कर सकते हैं। अगर आप ताज़े-ताज़े आलू से इस तरीके से बनाएंगे ना तो ये नाश्ता बहुत Crispy और कुरकुरा बनेगा। तो चलिए अब यहाँ पर मैंने आलूओं को अच्छे से मैश कर लिया है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ हरा धनिया। हरा धनिया यानी बारीक कट कर कर। साथ में मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक पिंच काली मिर्च पाउडर। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, अगर काली मिर्च पाउडर हो तो ज़रूर से डालें। साथ में डालेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग सॉल्ट यानी स्वाद अनुसार नमक। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर डाली है हरी मिर्च को पीस कर, या कुटी हुई रखी हो आपके पास, या फिर अगर आपके पास हरी मिर्च ना हो तो आप यहाँ कुटी हुई लाल मिर्च का उपयोग कर सकते हैं, पर अगर हो सके तो आप यहाँ पर हरी मिर्च को ही पीस कर इस्तेमाल में लाएं। तो चलिए जो हमने यहाँ पर नमक, मिर्च, हरा धनिया ऐड किया था उसको हमने यहाँ पर अच्छे से आलू में मिक्स दे दिया है। अब इसमें हमें बाइंडिंग देनी है और बाइंडिंग देने के लिए हमें यहाँ पर एक इंग्रेडिएंट और यहाँ पर इस्तेमाल करना पड़ेगा। एक मेन इंग्रेडिएंट हो गया हमारा आलू और दूसरा है ये यहाँ पर कॉर्न स्टार्च। कुछ लोग इसको कॉर्न फ्लोर भी कहते हैं, कॉर्न स्टार्च। अगर ये ना हो आपके पास तो आप यहाँ मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर अगर आप कॉर्न स्टार्च का इस्तेमाल करेंगे तो जो नाश्ता है बहुत कुरकुरा और Crispy बनेगा। आपको इसमें अलग से और कुछ भी चीज़ नहीं लगेगी। तो चार चम्मच हमने यहाँ पर ऐड करा है, मतलब कि फोर टेबल स्पून। साथ में थोड़ा सा अजवाइन ले लिया है, अच्छे से क्रश कर कर डालना है। अजवाइन से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा तो ज़रूर से डालें। और उसके बाद यहाँ पर आलू के मॉइस्चर में ही हम अच्छे से इस सारे चीज़ों को मिक्स दे देंगे। पानी का इस्तेमाल हमें इस रेसिपी में कहीं भी नहीं करना। और ये देखिए एक आटा लगकर या कह सकते हैं डो लगकर तैयार हो गया है। तो यहाँ पर हमने इस डो को ले लिया है अब एक बोर्ड पे, और इसको अब हम यहाँ पर फैला लेंगे। फैलाने से पहले इसको थोड़ा सा हम यहाँ पर हाथों से अच्छे से गोल कर लेंगे, जैसे यहाँ रोटी का पेड़ा बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से। अब बोर्ड पे मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर और ले लिया है और उसके बाद हम इसको यहाँ पर धीरे-धीरे बेलना शुरू करेंगे। इसको हमें ज़्यादा पतला भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है, मीडियम ही बेलना है। और उसके बाद अब यहाँ पर ले लेते हैं हम कटर, आप चाकू वगैरह भी ले सकते हैं। इसके जो एक्स्ट्रा किनारे हैं वो हम निकाल देंगे। हमें यहाँ पर एक चकोर पीस चाहिए, उसमें से ही हम इस नाश्ते को यहाँ पर बनाएंगे। तो एक्स्ट्रा जितना हमारा डो निकला है उसको हम दोबारा से रीयूज़ कर लेंगे यहाँ पर। तो चलिए अब इसे रखेंगे एक साइड में और इस तरीके से हम यहाँ पर इसके स्लाइसेस कट कर लेंगे एक से डेढ़ डेढ़ इंच के। और उसके बाद इसको दूसरी साइड से भी पलट कर हम इस तरीके से लंबाई में कट कर लेंगे। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरीके के पीसेस हमें निकालने हैं, ना ज़्यादा मोटे और ना ही ज़्यादा पतले। बाकी साइज़ आप अपने हिसाब से और भी छोटा या बड़ा कर सकते हैं। तो चलिए अब इन्हें लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर मैंने एक पैन में तेल बहुत अच्छे से गर्म कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक चमचा तेल लिया है। उसके बाद इन पीसेस को इसमें हम ऐड कर देंगे। और अगर आप इस नाश्ते को स्टोर करना चाहते हैं पाँच से छः दिन के लिए, तो आप इसको तलने से पहले अच्छे से एक पॉली पैक में बंद कर कर फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं। जब मन करे जब इसको आप ताज़ा ताज़ा बनाकर खा सकते हैं। तो जब ये नीचे से अच्छे से कलर चेंज कर लेना, उसके बाद ही आपको इसको पलटना है। बीच-बीच में जल्दी-जल्दी आप इसे बिल्कुल भी ना पलटे। जब नीचे से ये कलर चेंज कर लेगा तो आपको पता लग जाएगा, सा-, चारों तरफ से हल्का-हल्का सुनहरा होने लगेगा। बस इसी तरीके से एक चम्मच से आप इसको थोड़ा सा हिलाते डुलाते रहे। जब दोनों तरफ से एक जैसा कलर हो जाए उसके बाद आप इसको किसी भी स्पाइडर छलनी में निकाल लें, जिससे इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाए। बस इसी तरीके से हम सारा नाश्ता बनाकर यहाँ तैयार कर लेंगे। तो जब भी अब बच्चों की डिमांड होना कुछ नया चटपटा कुरकुरा खाना है और बाज़ार जाने का बिल्कुल भी समय नहीं है, या फिर बच्चों का बाज़ार का नाश्ता देना ही नहीं चाहते, तो आप इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा Crispy, उम्दा और कुरकुरा बनता है। अगर आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ऐसी नई नई डिफरेंट रेसिपीज़ के लिए। तो ये देखिए कितना कुरकुरा है ना। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.